और कॉलम की हाइट और विड्थ कैसे बदल देखिए, कभी भी हम कोई टेबल क्रिएट करते हैं तो उस टेबल में एक एक्सेल की शीट में टेबल बनाते समय यहाँ पे जो साइज़ दे रखी होती है उस सेल की वो बहुत छोटी होती है। तो हमें उसमें कोई भी अपना नाम ऐड करना है। जैसे हम यहाँ पे कोई नाम लिखते हैं तो यहाँ पे हमने लिखा हेमेंद्र हेमेंद्र सिंह भाटी। अब यहाँ पे ये हमने इस एक सेल में लिखना चाहा, लेकिन ये दूसरे सेल में भी चला गया। कारण ये कि इस सेल की साइज़ इतनी कम है कि उस साइल से आ, सेल में आप अपना डेटा भी पूरा ऐड नहीं कर पा रहे। तो हमें उसकी कॉलम की विड्थ को बढ़ा के ही इसको एडजस्ट किया जाता है। यहाँ पे हम अगर ऊपर कर्सर रख के इसको आगे की तरफ़ मूव करेंगे तो देखिए इसकी कॉलम की विड्थ बढ़ जाती है और ये उसी सेल में शिफ्ट हो। इसी तरीके से यहाँ पे जो एग्जांपल हमने बनाया हुआ है, यहाँ पे देखिए स्टूडेंट का नाम जो है अलग अलग नाम भी दे रखे हैं और स्टूडेंट के नाम की हेडिंग जो बनी हुई है वो भी इसमें छिप गई है। यानी उस एक सेल में ये एडजस्ट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि जब भी आप किसी सेल की साइज़ को बढ़ाते हैं या उस डेटा की साइज़ को बढ़ाते हैं फॉन्ट साइज़, तो उस सेल में वो डेटा एडजस्ट करना पड़ता है। क्योंकि यहाँ पे देखिए अभी ये सारे नाम जो है वो आपको कटे हुए दिख रहे हैं जिनकी नाम की लेंथ बहुत ज़्यादा बड़ी। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये भी कट रहा है। यहाँ पे नंबर के लिए तो ये जितना इसका स्पेस दे रखा है उतना सफिशेंट है, लेकिन यहाँ पे ऊपर जो आपको टेक्स्ट दिखा रखा है वो पूरा नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे भी ये पूरा नहीं है, यहाँ पे सभी में आपको ये डेटा कुछ कटा हुआ नज़र आ रहा है। तो हमें इसको सेट करने के लिए कॉलम की विड्थ को बढ़ाना पड़ेगा। तो कॉलम की विड्थ बढ़ाने के लिए दो तरीके हैं। पहला तरीका तो है जिस कॉलम की अगर आप साइज़ बढ़ाना चाहते हैं उसी कॉलम पे अपना कर्सर रखें यहाँ पे टॉप पर, और यहाँ पे देखिए इस तरह से आइकन आ जाता है। आप इसको आगे की तरफ मूव करिए इस तरह से ही। तो ये जैसे जैसे आप आगे की तरफ मूव करेंगे वो पूरा डेटा उस सेल में एडजस्ट होता हुआ आपको नजर आएगा इस तरह से। अब देखिए पूरा स्टूडेंट नेम पूरा डिस्प्ले सही से हो रहा है और बाकी स्टूडेंट के नाम भी सही से डिस्प्ले हो रहे हैं। इसी तरीके से एक दूसरा तरीका और है, अगर हम किसी कॉलम की विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं तो जिस कॉलम की विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं कर्सर उसी टॉप पर रखकर राइट क्लिक करें और यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा कॉलम की विड्थ का ऑप्शन। कॉलम की विड्थ का ऑप्शन ले, यहाँ पे जो साइज़ दे रखी है उससे अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो आप इसको बढ़ा दें। जैसे हम यहाँ पे टेन कर देते हैं, टेन इंच कर दिया और यहाँ पे देखिए वो एडजस्ट हो गया। तो दोनों ही आपके पास एक्सेल में ऑप्शन दे रखे हैं, या तो आप नॉर्मली जो है यहाँ से कर सकते हैं इस तरह से जितना आपको सेट करना है उसको सेट कर सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका है राइट क्लिक करके कॉलम की विड्थ का ऑप्शन।
सभी में अगर बराबर सेट करनी है तो आप राइट क्लिक करके भी सभी में बराबर सेट कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने डेटा के अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकते हैं। तो ये दोनों ही तरीके हैं कॉलम की विड्थ बढ़ाने के, आप उस तरह से अपनी कॉलम की विड्थ बढ़ा के उस डेटा को एडजस्ट कर सकते हैं। फिर अगर हम चाहते हैं कि किसी भी सेल के डेटा को एडजस्ट करने के लिए रो की हाइट भी बढ़ानी है, देखिए आप नेक्स्ट हम एग्जांपल में चलते हैं और यहाँ पे देखिए ये जो हेडिंग हमने बना रखी है, ये हेडिंग यहाँ पे आपको पूरी तरह डिस्प्ले नहीं हो रही है, उस सेल का डेटा कट रहा है। कारण ये कि हमने उस फॉन्ट की साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ी की हुई है, तो बड़ी होने के कारण उस सेल में वो सेट नहीं हो पा रहा है और इस तरह से वो कट रहा है। तो आप उसको एडजस्ट करने के लिए यहाँ से रो की हाइट बढ़ा, क्योंकि ये हमारे पास पर्टिकुलर एक रो है, अब इस रो की हाइट हमें बढ़ानी है तो वही तरीका जो हमने कॉलम को यूज़ करते किया है वही कर सकते हैं। तो कॉलम की विड्थ बढ़ाने के साथ साथ हम रो की हाइट बढ़ाना चाहें तो जैसे यहाँ पे हमारे पास ये जो रो दे रखी है, यहाँ से हम इसको जिस रो की हाइट बढ़ानी है उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ मूव करेंगे तो देखिए ये सेट हो गया, उसकी हाइट बढ़ा दी जाती है। और चाहे तो आप राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं, जैसे हमने इसको वापस पहले जैसा बना दिया है। राइट क्लिक करते हैं, जिस कॉलम की या जिस रो की आपको हाइट या विड्थ कम या ज़्यादा करनी है राइट क्लिक करें और यहाँ पे आपको दे रखा है रो की हाइट, आप यहाँ से भी उसको सेट कर सकते हैं। जैसे हमने कॉलम की विड्थ कोई सेट की उसी तरह से आप यहाँ पे भी इसको सेट कर सकते हैं। ये ओके कर दिया, देखिए इस तरह से आप इसको सेट करें। और अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे आपको सेट करना है तो आप यहाँ से भी उसको सेट कर सकते हैं। ये इस तरह से सेट हो जाता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको कुछ और ऑप्शन जो नीचे दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे सेल दे रखे हैं और उसमें हमने डेटा दे रखा है। अब इतने बड़े सेल में सिर्फ आपको एक कैरेक्टर ही टाइप करना है, ये अटेंडेंस शीट का जो है परफॉर्मा है। अब यहाँ पे सिर्फ प्रेजेंट और एब्सेंट ही मार्क कर रखी है, लेकिन हमें इतना सारा बड़ा जो सेल दिया हुआ है उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी देखिए टेबल बहुत बड़ी बन रही है, आपको स्क्रॉल से मूव करके आगे की तरफ जाना हो रहा है। तो हम बार बार आगे और पीछे करके हम अपनी उस बड़ी सारी शीट को थोड़ा सा छोटा, यानी जो टेबल बनी है उसको थोड़ा सा छोटा बनाना चाहें तो बना सकते हैं, क्योंकि इस सेल में जैसे नाम का कॉलम होता है तो हम उसकी विड्थ बढ़ा के उसको एडजस्ट करें, लेकिन इसको भी एडजस्ट करना है, अब इसको कम करना है तो एक ही को कम करेंगे तो शायद आपको बहुत टाइम लगेगा। और दूसरी चीज़ है बराबर भी सेट, तो एक साथ बराबर सेट करने के लिए एक्सेल में एक ऑप्शन और दिया गया है, जब पर्टिकुलर रो या कॉलम को एक साथ हम चेंज करना चाहते हैं तो आप फॉर्मेट में जाके कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा रो की हाइट कर, कम करने का भी मौका और कॉलम की विड्थ को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो उसको कैसे करते हैं, सबसे पहले आप उस पर्टिकुलर एरिया को सेलेक्ट करें जहाँ पे आपको कॉलम की विड्थ कम करनी है। जैसे हम ये चाह रहे हैं कि वन से लेकर जो थर्टी वन तक का जो डेटा दे रखा है, जिसमें हमने प्रेजेंट और एब्सेंट मार्क की हुई है, उसकी साइज़ को हम कम कर लें। तो उसकी साइज़ को हम कम कर सकते हैं इस पूरे एरिया को सेलेक्ट करके। तो देखिए आप यहाँ से इससे पूरे एरिया को सेलेक्ट कर लीजिए। इस तरह से थर्टी वन जो आपके पास दिया गया है उसको आप सेलेक्ट कर लें और उसके बाद फॉर्मेट में जाकर कॉलम की विड्थ, यहाँ से हमने विड्थ देखिए हमने पाँच इंच का हमने दे दिया है कि कॉलम की जो साइज़ है वो इतनी सेट हो जाए, ओके कर दो। तो देखिए यहाँ पे कॉलम की विड्थ जो है वो सभी की कम हो चुकी है और आपकी टेबल जो है थोड़ी सी आपको पूरी उस एक ही शीट में दिखाई दे रही है इस तरह से। तो कॉलम की विड्थ या हाइट, कॉलम की विड्थ और रो की हाइट अगर आप कम ज़्यादा करना चाहें तो आप एक एक को अलग अलग भी सेट कर सकते हैं और आप चाहते हैं कि सारी हम एक साथ करें तो फॉर्मेट ऑप्शन में जाके आप रो की हाइट और कॉलम की विड्थ का ऑप्शन।
एक्सेल में किसी भी रो या कॉलम को हाइड करना और उसे वापस अनहाइड कैसे करते हैं, तो आइए जानते हैं। देखिए यहाँ पे एक डेटाबेस तैयार किया हुआ है। इसमें अगर आप पर्टिकुलर किसी रो या कॉलम को हाइड करना चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं। पहला तरीका तो है कि आपके पास जैसे हम पहले रो को हाइड करना देखते हैं, जैसे हमें कोई रो हाइड करनी है, हमने उस रो को सेलेक्ट किया और राइट क्लिक करके ये हाइड का ऑप्शन दे रखा है। तो इससे देखिए यहाँ पे जो टू रो थी वो हाइड हो चुकी है। इसी तरीके से अगर कोई और अनदर आपको हाइड करनी है तो आप उसको सेलेक्ट करें और होम मेनू में ये फॉर्मेट का ऑप्शन दिया गया है। फॉर्मेट ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा हाइड एंड अनहाइड का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है हाइड रो। जैसे ही हम हाइड रो पे क्लिक करते हैं, देखिए सिक्स के बाद डायरेक्टली एट आ गया, इसका मतलब ये है कि सेवन हाइड हो चुकी है। या फिर आप एक साथ करना चाहते हैं तो आप एक साथ सबको सेलेक्ट करके भी या तो राइट क्लिक करके हाइड करें, चाहे आप ये फॉर्मेट में जाके हाइड अनहाइड के ऑप्शन में हाइड रो करें। तो देखिए एट नाइन टेन इलेवन जो सेलेक्ट है वो हाइड हो जाएगी। ये देखिए एट के बाद डायरेक्टली ट्वेल्व आ गया है। और अगर आप चाहते हैं कि एक साथ नहीं, हम सेलेक्टेड करना चाहते हैं, तो एक को सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस करें और दूसरा सेलेक्ट करें। जैसे हम 14 और 16 चाहते हैं, 15 को नहीं हाइड करना चाहते, तो हमने ये दोनों कंट्रोल के साथ एक साथ सेलेक्ट कर ली और राइट क्लिक करके या फिर फॉर्मेट ऑप्शन में जाके भी हम हाइड कर सकते हैं ये हाइड रो। तो देखिए 14 और 16 दोनों हाइड होगी लेकिन 15 नहीं। अब हम बात करते हैं उनको वापस अनहाइड करने की। तो देखिए यहाँ पे अगर हमें पर्टिकुलर एक वापस रो को अनहाइड करना है तो जैसे टू को वापस अनहाइड करना है तो दोनों रो को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके अनहाइड का ऑप्शन।
ये अनहाइड करेंगे तो देखिए टू अनहाइड हो चुकी है। उसके अलावा देखिए, उसके बाद हमने की है सेवन वाली हाइड, तो सिक्स और एट को सेलेक्ट किया है दोनों रो को, फॉर्मेट ऑप्शन में जाके हाइड अनहाइड, और इसमें हमने अनहाइड रो किया तो देखिए सेवन अनहाइड हो चुकी है। और फिर अगर आप चाहते हैं कि इसमें से पूरी शीट में से टोटल जितने भी हमने रो हाइड किए हैं वो सब एक साथ अनहाइड हो जाएं, तो आप इस पूरी शीट को सेलेक्ट करेंगे। देखिए, या तो आप कंट्रोल ए शॉर्ट कमांड को यूज़ कर लीजिए या फिर आप यहाँ पे अपना कर्सर रख के क्लिक कीजिए तो पूरी शीट आपकी सेलेक्ट हो जाती है। और फिर चाहे तो आप राइट क्लिक करके यूज़ करें अनहाइड का ऑप्शन, या फिर फॉर्मेट ऑप्शन में जाके हाइड अनहाइड के ऑप्शन में जाके अनहाइड रो करेंगे तो जितनी आपने हाइड की थी वो सारी एक साथ अनहाइड हो जाती है। देखिए अब आपके सीरीज नंबर सीक्वेंस में वापस आ चुके हैं।
तो अब हम आगे देखते हैं कि किसी कॉलम को हाइड और उसको अनहाइड कैसे करते हैं। तो देखिए, जैसे हमारे पास जो टेबल है उसमें आपको कॉलम भी हाइड करने हैं, तो कोई पर्टिकुलर एक कॉलम हाइड करना है तो उसको आप सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके कॉलम और हाइड का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ से कॉलम हाइड किया जा सकता है। या फिर अगर आप एक साथ कोई दो तीन कॉलम एक साथ भी सेलेक्ट करके भी आप यहाँ से उसको हाइड कर सकते हैं। राइट क्लिक करेंगे और कॉलम हाइड यहाँ से करेंगे हम हाइड के ऑप्शन से, तो ये हाइड हो जाता है। अब अगर हम चाहते हैं कि हमें अनहाइड करना है वापस, तो अनहाइड करने के लिए वही प्रोसेस हम यूज़ करेंगे जो हमने रो के समय में किया है। तो जैसे हमें यहाँ पे कुछ कॉलम्स हमने हाइड कर रखे हैं तो आप उसको सेलेक्टेड कर लीजिए और राइट क्लिक करके अनहाइड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो जो कॉलम वहाँ पे हाइड थे वो सारे अनहाइड हो जाएंगे। या फिर दूसरा तरीका है कि अगर हम किसी भी कॉलम को हाइड करते हैं तो इसके हम वापस इसको हाइड कर देते हैं। ये देखिए हमने इसको वापस हाइड कर दिया और फॉर्मेट ऑप्शन में जाके यहाँ पे भी आपको हाइड और अनहाइड का ऑप्शन मिलेगा। अनहाइड कॉलम करेंगे तो वो कॉलम अनहाइड हो जाएगा। या फिर आपको एक तरीका दिया था कि हमें पूरी शीट को सेलेक्ट करके अब हम अनहाइड कर सकते हैं, तो अनहाइड के लिए आपको या तो फॉर्मेट के ऑप्शन में जाएं फिर अनहाइड करें, या फिर राइट क्लिक करके भी आप अनहाइड कर सकते हैं। एक्सेल में किसी भी रो या कॉलम को ग्रुप और अनग्रुप, देखिए ग्रुप और अनग्रुप कैसे किया जाता है उसके लिए एक्सेल में एक बहुत अच्छा ऑप्शन दिया गया है जो आपको डेटा टैब में मिलेगा। डेटा टैब में ये ग्रुप और अनग्रुप का ऑप्शन दिया गया है। किसी भी रो या कॉलम को अभी के लिए अगर हमें इसको छिपाना है, हाइड करना है, तो हम उसका एक ग्रुप बना के उसको हाइड कर सकते हैं और वापस दोबारा उसकी ज़रूरत हो उस डेटा की तो हम उसको वापस अनग्रुप कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे ग्रुप और अनग्रुप का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे हमारे पास टेबल दी हुई है। इस टेबल में हम ये चाहते हैं कि क्वांटिटी, प्राइस, टोटल, डिस्काउंट सारे हाइड हो जाए, सिर्फ इसकी प्रोडक्ट का कितना नेट प्राइस कितना है वो ही पता चले।
तो हमें ये सारे बीच के जितने भी रेस्ट जो कॉलम दिए गए हैं, इन सभी को हमें हाइड करना। तो हम इनको सेलेक्ट कर लेंगे, इन कॉलम्स को हम सेलेक्ट करके। और उसके बाद हमें डेटा टैब में ग्रुप ऑप्शन में जाना है। ग्रुप में जाके इसका ग्रुप बना लें, रो या कॉलम। अभी हमने कॉलम सेलेक्ट किए हैं तो हमें कॉलम लेना है, ओके कर देंगे। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक आपके यानी क्वांटिटी से लेकर डिस्काउंट तक के जो कॉलम है वो सारे ग्रुप बना दिए गए हैं। अब एक साथ ग्रुप बना दिए गए हैं, लेकिन अगर हम एक साथ इनको हाइड करना चाहें तो कैसे करेंगे? देखो सभी के ऊपर आपको एक डॉट दिख रहा है, हर एक उस कॉलम के ऊपर आपको एक डॉट दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये है इसका ग्रुप बना हुआ है और एक माइनस का साइन भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। इनको हाइड करने के लिए आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो देखिए ये सारे वो हाइड हो गए हैं। ए के बाद डायरेक्टली एफ आ गया है, जितने बीच में और जो कॉलम बने हुए थे वो सारे हाइड हो चुके हैं। यानी आपको सिर्फ प्रोडक्ट और नेट प्राइस देखना है, उस प्रोडक्ट की नेट प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको क्वांटिटी नहीं देखना है, उसका डिस्काउंट कितना मिला ये नहीं देखना है, उसका टोटल नहीं देखना है, हमें तो सिर्फ उसका नेट प्राइस कितना है वो देखना है। और वापस उनको हाइड किए को अनहाइड करना है तो इसी पे आप जैसे प्लस का सिंबल दिख रहा है उस पर क्लिक करें, ये देखिए वापस वो पूरी टेबल आपके सामने वापस आ जाती है। तो आप चाहें तो एक किसी कॉलम को भी या दो किसी कॉलम को या तीन किसी कॉलम को अगर आप ग्रुप बना के रखना चाहें तो इस तरह से ग्रुप बना के आप रख सकते हैं। फिर अगर हम चाहें तो इसको अनग्रुप भी कर सकते हैं। अनग्रुप करने के लिए अनग्रुप का ऑप्शन दे रखा है, ये अनग्रुप, और इसको हम अनग्रुप करेंगे। किसको करा था हमने? कॉलम को, तो कॉलम सेलेक्ट किया, ओके। लेकिन आपको यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जितना आपने कॉलम हाइड और अनहाइड किया था, जब ग्रुप अनग्रुप करते हैं तो वापस उस पर्टिकुलर एरिया को सेलेक्ट करना ज़रूरी है, नहीं तो ये कंडीशन आपकी हो जाएगी। तो इसको हम देखिए, हम आपको वापस करके दिखाते हैं। जो हमने क्वांटिटी, प्राइस और टोटल और डिस्काउंट का जो हमने ग्रुप बनाया था उसको अनग्रुप करने के लिए वापस उसी एरिया को सेलेक्ट करें, अनग्रुप ऑप्शन में जाएं और अनग्रुप पे क्लिक कर दें, ये कॉलम ओके। तो देखिए अब कम्प्लीटली आपका अनग्रुप हो चुका है। तो जहाँ से आप ग्रुप बनाते हैं उसी पोर्शन को आप वापस अनग्रुप करना चाहें तो अनग्रुप उसी पर्टिकुलर एरिया को सेलेक्ट करके ही आप वापस अनग्रुप। उसके बाद ये तो हुई कॉलम की बात, हमने कॉलम को ग्रुप बना के और उनको हाइड कर दिया। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम रो को भी करें, जैसे यहाँ पे प्रोडक्ट दे रखे हैं, सीडी है, डीवीडी है, सीपीयू है, हार्ड डिस्क है, हेडफोन है, जो जो पर्टिकुलर आप चाहते हैं कि ये हम हाइड कर दें, जैसे अभी हमें यहाँ से मॉनिटर को हाइड करना है तो हमने मॉनिटर सेलेक्ट कर लिया और इसको हमने ग्रुप बना के हाइड कर लिया। एक ग्रुप बना दिया, इसका एक ग्रुप बन गया। अब हम लेंगे रो का ऑप्शन, ये ग्रुप बना दिया। इसका मतलब ये है कि ये ग्रुप बन गया है। फिर आप चाहते हैं कि हम माउस का भी करते हैं तो माउस को भी सेलेक्ट कर लिया, ये ग्रुप कर लिया, रो को सेलेक्ट किया, ये रो। इस तरह से जो भी आपके पास दिया गया डेटा है उसके अकॉर्डिंग आप किसे ग्रुप बनाना चाह रहे हैं और उसको हाइड करना चाह रहे हैं तो आप हाइड कर सकते हैं उसका ग्रुप बना के। अब देखिए हमने यहाँ पे तीन आइटम्स पे इनका ग्रुप बना दिया है। यहाँ पे जो ये दिखाई दे रहा है इसका मतलब ये है कि वहाँ पे वो ग्रुप बना हुआ है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं तो वो देखिए वो हाइड हो गए हैं, यानी माउस और मॉनिटर दोनों ही यहाँ से सीरीज रो की हट चुकी है। इसलिए यहाँ पे देखो सीरीज नंबर भी 13, 14, 15 और डायरेक्ट 22 आ गए। इनके बीच की जो रो थी वो हाइड है। जैसे रैम है, रैम को भी हमने हाइड कर दिया तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इस माइनस के साइन पे तो ये हाइड हो गई। तो इस तरह से पर्टिकुलर आइटम को अगर आप हाइड करना चाहें हाइड कर सकते हैं, किसी भी रो या कॉलम को हाइड करना चाहें हाइड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए ग्रुप बनाना पड़ेगा। तो ग्रुप हम डेटा मेनू में जाके ग्रुप बना सकते हैं और फिर उनको हाइड कर सकते हैं। वापस अनहाइड करना है तो उसी पे क्लिक करो, ये वापस अनहाइड हो गया। इसको भी क्लिक किया, ये अनहाइड हो गया। फिर अगर आप चाहते हैं कि हमें मॉनिटर को नहीं, मॉनिटर का अनग्रुप करना है तो खाली मॉनिटर को सेलेक्ट करके अनग्रुप ऑप्शन में जाके अनग्रुप कर दो। रो ही ले रखा है और हमें रो ही लेना है। ये देखिए खाली मॉनिटर का अनग्रुप हुआ है, माउस का नहीं हुआ है, क्योंकि माउस का हमने अलग से लिया था तो अलग से ही हमें वापस उसको अनग्रुप करना होगा। तो आपको वही डेटा सेलेक्ट करना है जहाँ से आपको अनग्रुप करना है। फिर अनग्रुप ऑप्शन में जाके अनग्रुप कर दिया, ओके कर दिया। ये देखिए यहाँ से भी हट गया। और रैम पे भी लगा रखा है हमने ग्रुप, तो रैम से भी हटाना है तो हम अनग्रुप कर सकते हैं। अनग्रुप में जाके अनग्रुप। तो इस तरह से हम किसी भी डेटा को, किसी भी रो या कॉलम को आप ग्रुप करके उसको हाइड कर सकते हैं और उसको हम एज इट इज़ पोजीशन में लेना चाहते हैं तो उसको अनग्रुप किया जा सकता है ताकि वहाँ से ग्रुप का ऑप्शन हट जाए और वापस आपका नॉर्मल डेटा जैसा पहले था वैसा ही हो।